Hey guys, welcome back to our YouTube channel. दोस्तों, आज का जो विषय हम आपके लिए लेके आए हैं वो है sapne Me amla dekhna, जिसको गूजबेरीज भी कहा जाता है इंग्लिश में। दोस्तों, विभिन्न स्थितियों के अंदर जो है लोग सपने में आंवले को देखते हैं और वो जानना चाहते हैं कि जिस भी स्थिति में हमने आंवले को देखा है, स्थिति का हमारे आने वाले जीवन पे क्या प्रभाव होने वाला है, भगवान हमें इस तरह का सपना क्यों दिखा रहे हैं। तो चलिए दोस्तों शुरू करते हैं। सबसे पहले मैं आपको बता दूं, सपने में यदि आपने सिंपली आंवले को देखा है तो ये सपना बहुत अच्छा माना जाता है, बहुत ही शुभ सपना माना जाता है। हमारे हिंदू धर्म के अनुसार ऐसा माना जाता है कि आपको जल्द ही जो है स्वास्थ्य लाभ होने वाला है। हो सकता है आप किसी लंबी बीमारी से आप जूझ रहे हो और बहुत परेशानी चल रही है आपकी बीमारी को लेके घर में, तो वो बीमारी जो है आपकी आपको छोड़ के जाने वाली है। स्पेशली जो है सेक्सुअल प्रॉब्लम्स को लेके ये ड्रीम माना जाता है। यदि आप कोई सेक्सुअल प्रॉब्लम या गुप्त रोग से स्ट्रगल कर रहे हैं उसके साथ, बीमारी के साथ, तो फिर वो जो बीमारी है आपकी ठीक होने वाली है और आप एक अच्छी लाइफ जो है स्पेंड करने वाले हैं। उसके बाद दोस्तों अगला है, यदि आप सपने में खुद को आंवला खाते हुए देखते हैं तो ये सपना भी बहुत ही अच्छा माना जाता है, स्पेशली आपके पैसों को लेके, धन को लेके, क्योंकि ये सपना इंडिकेट करता है कि आपको आने वाले समय में आपकी जो मेहनत आपने की हुई है उसका फल मिलने वाला है, आपको धन की प्राप्ति जो है आपके जीवन में हो सकती है। प्लस आपकी कोई मनोकामना जो कि बहुत टाइम से पेंडिंग थी, बहुत टाइम से आपकी कोई ख्वाहिश थी लाइफ में, तो वो जो मनोकामना है आपकी वो पूरी होने वाली है। स्पेशली आपकी शादी को लेके या लव लाइफ को लेके हो सकता है आपकी लाइफ में कोई पार्टनर की कमी आप महसूस करते हो, या आप बैचलर हो, आप शादी करना चाहते हो, या आप बैचलर हो और एक गर्लफ्रेंड चाहते हो और आप सपने में देखते हो कि आप आंवला खा रहे हो, तो फिर आपको जो है डेफिनेटली अच्छा लवर या अच्छा लाइफ पार्टनर भी मिलने वाला है। उसके बाद दोस्तों अगला है, यदि आप sapne Me amle ka ped देखते हैं तो ये सपना भी बहुत अच्छा माना जाता है। हमारे हिंदू धर्म के अनुसार ऐसा माना जाता है कि आप लाइफ में कोई नया काम शुरू करने वाले हैं जिससे कि आपको आने वाले जीवन में बहुत ही भारी मुनाफा होने वाला है। हो सकता है आप कोई जॉब स्टार्ट करने वाले हों या कोई व्यापार बिजनेस आप जो है जल्दी ही स्टार्ट करने वाले हों। उसके बाद दोस्तों अगला है आ, sapne Me amla खरीदना। दोस्तों यदि आप सपने में खुद को आंवला खरीदते हुए देखते हो तो ये सपना भी अच्छा माना जाता है। ऐसा माना जाता है कि आपकी ज़िंदगी में बहुत जल्द खुशियाँ आने वाली हैं, बहुत ही ज़्यादा जो है आपकी लाइफ में एक डिप्रेशन की स्टेट जो थी वो ख़त्म होने वाली है और आप एक हैप्पी लाइफ जो है वो स्पेंड करेंगे। और पैसे को भी इंडिकेट करता है ये ड्रीम, मतलब आप आपके जो अच्छे कर्म हैं वो घर में पैसे को अट्रैक्ट कर सकते हैं। उसके बाद दोस्तों अगला, यदि आप सपने में देखते हैं कि आप आंवले को बेच रहे हैं तो ये सपना अच्छा नहीं माना जाता है। ये सीधा सीधा इंडिकेट करता है कि आपको लाइफ में, आपको पैसे से रिलेटेड बिजनेस में कोई बहुत बड़ा नुकसान होने वाला है, आपके साथ फ्रॉड होने वाला है। आप थोड़ा सोच समझ के हर कदम उठाइए जो कि आपके लिए लाइफ में बहुत ही अच्छा रहेगा। और दोस्तों कोई भी सपना अगर आप एक बार देखते हैं तो वो सपना जो है आपका आपको फल नहीं देता है, क्योंकि वो दिन में किसी देखी गई वीडियो या बात का इल्यूजन होता है। और वही अगर आप कोई सपना दो से तीन बार देखते हो तो फिर वही सपने का जो फल है आपको लाइफ में मिलता है। दोस्तों यही थी हमारी आज की video. Don't forget to hit like and do subscribe. Thank you so much.